बच्चे, जैसे आज हम लोग डिस्कस कर रहे थे parthenocarpy क्या होता है। आ, parthenocarpy डिस्कस करने से पहले हमें नॉर्मल फर्टिलाइजेशंस का पता होना चाहिए। नॉर्मल फर्टिलाइजेशंस के लिए आपने देखा यहाँ पे जैसे हमारे पास ये इम्पोर्टेंट कुछ आ, पिस्टल वाला पार्ट है कार्पल्स, है ना। तो कार्पल में आप लोगों ने देखा मैच्योर होके कार्पल्स क्या करती है, स्टार्ट सेक्सुअल रिप्रोडक्शंस, राइट। तो हमने कार्पल का स्ट्रक्चर पहले ही डिटेल में पढ़ा हुआ है, जैसे स्टिग्मा हो गया, स्टाइल हो गया, राइट, और बाहर ओवरी होगी, उसके अंदर ओव्यूल होगा और फिर अंदर क्या होंगे, ओव्यूल्स के एग सेल्स प्रेजेंट होंगे, राइट। तो ये कह रहा है कि जब ये कंप्लीट स्ट्रक्चर जो है ये कार्पल्स का, ये मैच्योर होके सेक्सुअल रिप्रोडक्शंस करेगा। तो जैसे ये मैच्योर होके सेक्सुअल रिप्रोडक्शंस करेगा, देखिए कैसे इवेंट्स की यहाँ पर क्या होंगे, इनको हम क्या बोलते हैं, पोलन्स। क्या बोलेंगे, पोलन्स। ये जो पोलन्स हैं बच्चे, ये पोलन्स क्या करेंगे, इसमें मेल गैमेट्स होंगे और ये मेल गैमेट्स आके फ्यूज़ करेंगे किसके साथ, एग सेल्स के साथ, और फिर आगे जाके ओव्यूल्स जो होगा वो किस में कन्वर्ट होगा, वो seed में कन्वर्ट होगा, और ओवरी जो होगी वो fruit में कन्वर्ट होगी। तो ये हमारी नॉर्मल फर्टिलाइजेशन रहती है एम्ब्रियो सैक के अंदर। बट आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जितने हमारी ओवरी में ओव्यूल्स होंगे उतने ही सीड्स बनेंगे और जितनी ओवरीज होंगी उतने ही फ्रूट्स बनेंगे। ये चीज़ आपने क्लियर रखनी है। तो ये हमारी एक नॉर्मल फर्टिलाइजेशन है, ठीक है। This is a normal fertilization. और टर्न, नॉर्मल फर्टिलाइजेशन में टर्न क्या हो जाएगा, ओव्यूल से सीड्स और ओवरी से fruit. डन। तो अब हम लोगों को देखना है कि what is parthenocarpy. देखिए बच्चे, parthenocarpy क्या है, formation of fruit without fertilization. But fruit जो होगा वो कैसा होगा, वो सीडलेस fruit होगा। fruit कैसा होगा, सीडलेस fruit होगा। बट यहाँ पर क्या हो रहा है, फॉर्मेशन हो रही है फ्रूट्स की बिना फर्टिलाइजेशन के। अभी तक हम लोग जो नॉर्मल फर्टिलाइजेशन देख रहे थे जिसमें मेल गैमेट इन्वॉल्व होता था, बट parthenocarpy के केस में क्या हो रहा है, fruit की फॉर्मेशंस तो हो रही है, बट जो fruit होगा वो बिना फर्टिलाइजेशन के बनेगा और होगा कैसा, सीडलेस fruit होगा, राइट। हमने यहाँ पर देखा, जैसे आप लोग जानते हैं इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको हम बोलते हैं स्टिग्मा, ठीक है बच्चे, that is stigma. और इसको हम क्या बोलेंगे, स्टाइल, ठीक है। और ये आपका ओवरी वाला पार्ट आ गया, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, ये कंप्लीट क्या है, इसको हम बोलते हैं पिस्टल। क्या है ये, पिस्टल। अब पिस्टल्स में क्या करना है, फर्टिलाइजेशंस के लिए यहाँ पर पोलन गैमेट्स आते हैं, पोलन ग्रेन्स आते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर वैसा नहीं होगा parthenocarpy के केस में, क्योंकि formation of fruits without fertilization. यहाँ पर विदाउट फर्टिलाइजेशन से क्या बन जाएगा हमारा, सीडलेस fruit, जिसको हम क्या बोलेंगे, ग्रेप्स बोल सकते हैं या बनाना बोल सकते हैं। That is a natural examples. कैसे? जो प्लांट हार्मोन्स होता है ऑक्सिन्स, वो क्या करेगा, अपना लेवल इंक्रीज करेगा, जिससे हमारा सीडलेस fruit बन जाएगा। ठीक है, तो मेन हीरो इसमें ऑक्सिन्स ही होता है। तो जब अब अगर हमें कभी भी parthenocarpy किसी भी fruit में करनी है तो हमें प्लांट हार्मोन्स ऑक्सिन्स का लेवल इंक्रीज करना पड़ता है। नेचुरली किसमें हो रहा होता है, जैसे बायोटेक्नोलॉजी के चलते हुए आजकल बहुत सारे फ्रूट्स जो होते हैं उनमें सीड्स बहुत कम दिखते हैं, ठीक है ना, वो सारी बायोटेक की देन है। जैसे ऑक्सिन्स का यूज़ कर करके हम लोग सीडलेस फ्रूट्स बनाते हैं तो उसको हम parthenocarpy बोलते हैं। बट नेचुरल नेचर ने क्या बनाया, बनाना बनाया, which is a seedless. ठीक है बच्चे, एपोमिक्सिस क्या होता है? एपोमिक्सिस को बच्चे आप बिल्कुल भी parthenocarpy से क्या ना करें, मैच ना करें, क्योंकि एपोमिक्सिस जो है इसमें फॉर्मेशन ऑफ seed है और उसमें क्या था, फॉर्मेशन ऑफ fruit था। तो इसमें क्या हो रहा है, formation of seed, but fertilization इसमें भी नहीं होगी। अगर यहाँ पर क्या होगा, egg convert into seed simultaneously, ovary convert into fruits, seed बनेगा तो फ्रूट्स भी बन जाएगा, राइट। अब देखो इसमें क्या होता है, ये जैसे हमारे पास आ गया स्टिग्मा, आप लोग देख ही रहे हैं, ये स्टिग्मा है, ठीक है, ये आ गया हमारा स्टाइल, राइट, और ये वाली आ गई हमारी ओवरी। इन तीनों को मिला के हम क्या बोलेंगे, कार्पल्स। बड़ा इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है इसमें। होता है क्या इसमें बेसिकली, ये जो न्यूसिलस होता है, सबसे बाहर क्या है, ओवरी है, और उसके अंदर क्या है, ओव्यूल्स है, और ओव्यूल्स के अंदर आपको मिलता है न्यूसिलस, और न्यूसिलस के अंदर आपको दिखता है एम्ब्रियोसेक। क्या है, एम्ब्रियोसेक। ठीक है बच्चे, अब क्या है, एम्ब्रियोसेक के अंदर आपको दिखेगा एग सेल। एग सेल्स में यहाँ पर मेल गैमेट तो आएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर जो seed बनना है वो बिना फर्टिलाइजेशन के ही बनना है, विदाउट फर्टिलाइजेशन seed की फॉर्मेशंस होगी। तो सिंपल seed की फॉर्मेशंस होनी है बिना फर्टिलाइजेशंस के, तो होगा क्या, यहाँ पर जो न्यूसिलस है बच्चे वो क्या है, ऑलरेडी टू एन है। न्यूसिलस क्या है, वो है टू एन। अब इसमें जो न्यूसिलस होगा डिप्लॉयड होगा, और इस न्यूसिलस में क्या होगी, माइटोसिस होगी। न्यूसिलस में क्या होगी, माइटोसिस, और बनेगा एम्ब्रियो। अब न्यूसिलस में क्या हो जाता है कि बहुत सारे सेल्स जो है न्यूसिलस के अंदर, some cells of the nucellus start mitosis and enter into the embryo sac. ठीक है, ये जो न्यूसिलस है, यहाँ पर ये जो न्यूसिलस है, इनमें माइटोसिस हो होके ये क्या करते हैं, एंटर करते हैं किसमें, एम्ब्रियो सेक में। ठीक है, and form large number of small embryo, छोटे छोटे एम्ब्रियो बना देंगे ऐसे करके, छोटे छोटे इस एम्ब्रियो सेक के ऊपर छोटे छोटे एम्ब्रियो बना देंगे, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, polyembryony. When embryo is formed and seed is also, isn't it all. मैंने यहाँ पर डेफिनेशंस भी बता दी है। ठीक है, डेफिनेशंस क्या बताई है कि some cells of the nucellus start mitosis and enter into the Embryo sac and form large number of embryo that is known as polyembryony. ये polyembryony की डेफिनेशन है, ठीक है बच्चे। तो आपको पता होना चाहिए कि अगर न्यूसिलस डिप्लॉयड है तो उसमें मियोसिस नहीं हुई, इवन की एपोमिक्सिस में माइटोसिस हुई, और माइटोसिस से लार्ज नंबर ऑफ एम्ब्रियो बन गए जो एंटर करने लगे किसमें, एम्ब्रियो सैक में, और उस सिचुएशंस को हम लोग पॉली एम्ब्रियोनी कहते हैं। ग्रुप ऑफ एम्ब्रियोज को हम लोग पॉली एम्ब्रियोनी कहते हैं। तो आपने देखा यहाँ पर कि एपोमिक्सिस में बिना मेल गैमेट्स के ही कैसे आगे जाके न्यूसिलस से क्या बन गया, seed बन गया, ठीक है बच्चे। अब हमने देखना है what is seed, है ना। Seed क्या होता है, जैसे seed में एंडोस्पर्म होता है, दो टाइप का seed होगा जिसमें किसी में एंडोस्पर्म्स होता है और किसी में एंडोस्पर्म्स नहीं होता है। जिसमें एंडोस्पर्म्स होता है उसको एल्बुमिनस सीड्स, जिसमें नहीं होता है non albuminous seeds. Endosperm seeds कौन कौन से हैं, wheat, rice, barley and casters. और नॉन एंडोस्पर्म सीड्स कौन से हैं, pea, groundnut and pulses. Nucellus present in mature seed that is known as perisperm cells. और ऐसा कौन सा seed है जिसमें न्यूसिलस रहता ही है, that is black pepper and beet roots, right. कुछ और इम्पोर्टेंट टर्म्स, जैसे इसमें क्या है, mature ovules is called seed having seed coat. Mature ovules, इसमें पॉइंट देना एक, जैसे mature seeds loses water, it has just ten to fifteen percent water by weight, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसने when seed mature and yet not germinate, this gap is known as dormancy. मतलब seed मैच्योर हो गया है, हमने उसको स्टोर करना है अब, और जब तक वो जर्मिनेट नहीं हुआ है उस बीच वाले गैप को हम लोग डॉर्मेंसी कहते हैं। Excess lose water to prevent from infection, ज़्यादा से ज़्यादा देखो जैसे टेन टू फिफ्टीन परसेंट ही N C E R T में दिया हुआ, टेन टू फिफ्टीन परसेंट water होता है उसके seed के वेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो मानो एक seed है उसके वेट के अकॉर्डिंग ten to fifteen percent water होगा उसमें। तो वो क्यों कम से कम वाटर रखता है, क्योंकि अगर ज़्यादा वाटर रखेगा तो उसमें ज़्यादा इन्फेक्शन होने के चांसेस रहेंगे और seed जो होगा हमारा डिकम्पोज हो जाएगा। तो डॉर्मेंसी एक डेफिनेट डेफिनेशन जो है, state between maturations of seed and its germinations. Maturations वाली स्टेज और जर्मिनेशंस होने से पहले वाला फेज जो है उसको हम डॉर्मेंसी कहते हैं। Very less water in seed, right. ये आपका seed है। अब देखो फ्रूट्स क्या होते हैं, mature ovary form fruits. Mature ovary जो होती है वो क्या बनाएगी, fruit. अब बच्चे जो फ्रूट्स होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं, एक फॉल्स fruit है और एक हमारे पास क्या है, एक फॉल्स fruit है और एक हमारे पास ट्रू fruit है। फॉल्स fruit जो होता है, fruit form from ovary as well as other part of the flower of thalamus. Thalamus और ओवरी से डेराइव्ड होने वाला फॉल्स fruit होता है, for example apples and pears. और true fruits developed only from ovary, that is mango, maize and grapes.
ठीक है, तो फॉल्स fruit में आपने देखा ये थैलेमस वाला पार्ट होता है और ये ओवरी वाला पार्ट है। ये दोनों क्या बनाते हैं, एप्पल्स बनाते हैं, और ये नीचे पेडंकल्स है। अब देखो जैसे यहाँ पर ये एप्पल है और ये बाहर वाली लेयर जो है इसको पेरिकार्प बोलेंगे और अंदर जो है हमारा seed है। तो कहने का मतलब है पेरिकार्प और seed के बीच में सारा का सारा क्या पाया जाता है, थैलेमस पाया जाता है, ठीक है, जिसको हम लोग खाते हैं। तो ये था हमारा fruits. This is all about your today topic और हमारा चैप्टर इसके साथ ख़त्म हो गया बच्चे, sexual reproduction in flowering plants. और I hope कि आप लोग इसको अच्छे से रिवाइज़ करेंगे, N C E R T complete pencil से मार्क करेंगे, कोई डाउट होगा वो सेंड करेंगे, और साथ में मैं आप लोगों को इसके N C E R T questions और कुछ इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ भी सेंड करूँगा इस चैप्टर के आपको सॉल्व करने के लिए। Thank you class.